Twenty fourth of July 2024 को capital smart city की साइट पे जो इवेंट हुआ, जिसमें capital smart city की मैनेजमेंट ने अगले 25 साल का विजन दिया कि नेक्स्ट 25 इयर्स में capital smart city की साइट पे क्या होने जा रहा है। इस वीडियो में तमाम टॉपिक्स को मैं डिटेल से डिस्कस करूंगा। जो तीन घंटे का इवेंट है उसे समराइज़ करने की कोशिश करूंगा इन 15 टू 20 मिनट्स, ताकि जिन मेंबर्स वो इवेंट में पार्टिसिपेट नहीं कर सके या लाइव वो इवेंट्स नहीं देख सके, उन मेंबर्स को एक गाइडलाइन मिल सके कि जहाँ पर उन्होंने इन्वेस्टमेंट कर रखी है उस इन्वेस्टमेंट का आगे आने वाले दिनों में फ्यूचर क्या होगा। पहला पॉइंट तो ये हो गया कि तमाम पॉइंट्स को मैं हाईलाइट करूंगा। उससे पहले मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो एड्रेस करना चाहता हूँ, वो टॉपिक ये है कि जिन मेंबर्स के ये कंसर्न है कि हमने capital smart city के Phase 1 में, जहाँ पे overseas east, overseas central, overseas prime, executive one में इन्वेस्टमेंट कर रखी है, क्या उनकी इन्वेस्टमेंट जो है वो फिजिबल है जब Phase 2 लॉन्च हो जाएगा। और अक्सर मेंबर ये बात करते हैं कि capital smart city का Phase 1 मुकम्मल नहीं हुआ और Phase 2 को लॉन्च कर दिया गया है। तो इस हवाले से पहले मैं टॉपिक को डिटेल से डिस्कस करता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल यही टॉपिक डिस्कस कर लेते हैं कि क्या Phase 2 लॉन्च होने से Phase 1 के मेम्बरान पे नेगेटिव इंपैक्ट आएगा। तो आंसर is no, क्योंकि जो Phase 2 है उसमें इनिशियली जो अनाउंस किया गया है रकबा Phase 2 का वो है अराउंड 5000 एकड़, जो कि बनता है चालीस हज़ार कनाल। चालीस हज़ार कनाल रकबे से ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, Phase 2 को तैयार इसलिए किया जा रहा है कि उसको डीएचए गंधारा सिटी से एक्सेस दी जा सके, यानी कि डीएचए गंधारा सिटी आने वाले दिनों में लॉन्च होगा अगले दो से ढाई माह के अंदर। तो जब स्मार्ट सिटी का जो इंटरचेंज है, जो अभी ओपन है, ऑपरेशनल है फिजिकली, जिसके आप टीवी पे एड्स भी देख रहे होंगे, उस इंटरचेंज से लेकर डीएचए गंधारा सिटी तक प्रॉपर रोड नेटवर्क कंप्लीट किया जाएगा और उसके बाद डीएचए गंधारा सिटी प्रॉपर शेप में आएगा और प्रॉपरली उसकी डेवलपमेंट स्टार्ट होगी और प्रॉपर लॉन्चिंग होगी। अब डीएचए गंधारा सिटी क्यों इंपॉर्टेंट है वो एक सेपरेट टॉपिक है, लेकिन डीएचए को एक्सेस देने के लिए Phase 2 की लॉन्चिंग बिल्कुल ज़रूरी थी, क्योंकि आपने अगर लेट से राइट साइड पे एक्सेस देनी है तो आपको पहले वहाँ पे कुछ ना कुछ इन्वेंट्री को अपने मेंबर्स जो पुराने हैं उनको अकोमोडेट भी करना है। Phase 2 में न्यू इन्वेंट्री बहुत कम सोल्ड आउट होगी और ज़्यादा से ज़्यादा जो मेंबर्स हैं, जो पुराने मेंबर्स हैं, उनको बेनिफिट होगा। वो कैसे होगा मैं वो बताता हूँ, एक्सप्लेन करता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल जो एग्जीक्यूटिव 1 के मेंबरान हैं उनको एडजस्ट किया गंधारा सिटी के बिल्कुल बॉर्डर के साथ, यानी गंधारा सिटी और फेज एग्जीक्यूटिव वेस्ट के दौरान सिर्फ एक एक दीवार का फ़र्क है, उससे ज़्यादा एग्जीक्यूटिव वेस्ट में और उसमें गंधारा सिटी में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। अब जब आप देख लें कि एक सोसाइटी जिसमें आपने प्लॉट बाय किया और कनाल का फॉर इंस्टेंस 46 लाख रुपीस का या पाँच मरले का प्लॉट 17 लाख रुपए का, दस मरले का प्लॉट 30 लाख का बाय किया हो और आपको गंधारा के बिल्कुल बॉर्डर पे या डीएचए के बॉर्डर पे प्लॉट मिले, यानी आपस में दोनों में कोई डिफरेंस ना हो, यानी कि ओवरसीज़ एग्जीक्यूटिव वेस्ट को क्रॉस करके आप गंधारा सिटी में जा सकते हैं, तो ज़्यादा बेनिफिट जो होगा, क्योंकि ऑलरेडी वो डेवलप हो चुका होगा, तो ज़्यादा बेनिफिट उन मेंबर्स को होगा। उन मेंबर्स को अकोमोडेट करने के लिए यहाँ पे सबसे पहले ये लॉन्च किया गया है, ताकि फ्यूचर में जिन मेंबर्स को प्लॉट जाहिर सी बात है पास्ट में बेचे गए थे लेकिन due to any reason land litigation या किसी भी वजह से उन्हें अकोमोडेट नहीं किया जा सका, उनको पहले अकोमोडेट किया जाए, फिर नए मेंबर्स की बारी आएगी। सेकेंडली ओवरसीज़ वेस्ट की बात करें तो बहुत सारे मेंबर्स ऐसे अक्सर में कमेंट्स में बात करते हैं, वैसे ही बात करते हैं कि ओवरसीज़ वेस्ट में किन मेंबर्स को अकोमोडेट किया जाएगा।
ओवरसीज़ वेस्ट में मेजोरिटी मेंबर्स वो वाले होंगे जिनके Phase 1 में बैलेटिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर सके। यानी Phase 1 की जब बैलेटिंग हुई थी डिफरेंट ब्लॉक्स की, ओवरसीज़ ईस्ट की हुई थी, overseas central की, प्राइम 1 की, उन मेंबर्स को लॉन्च करके प्लॉट वहाँ पे दिए जाएंगे। राइट साइड पे जो ब्लॉक लॉन्च होना है उसमें overseas prime 2 2022 में पहले लॉन्च किया जा चुका था, उसके मोस्टली मेंबर्स जो हैं ऑलरेडी उसमें अकोमोडेट हो चुके हैं। तो नई इन्वेंट्री, आप ये ना सोचें कि सोसाइटी बस बेचती जाएगी प्लॉट और डिलीवर नहीं करेगी। Phase 1 में जितने 100% मेंबर होंगे बाय नवंबर 15 उन मेंबर को, तमाम के तमाम मेंबर्स को, एक भी ऐसा मेंबर नहीं बचेगा capital smart city का कि जिसके पास प्लॉट नंबर ना हो या जब प्लॉट आने वाले दिनों में उसको पोजेशन ना ऑफर किया जा सके। तो ये सबसे पहला टॉपिक वो था कि क्या Phase 2 जो लॉन्च होगा तो क्या सोसाइटी नई इन्वेंट्री बेच दी जाएगी, पुरानी इन्वेंट्री को पीछे छोड़ देगी? The answer is no, क्योंकि जितने मेंबर्स इस साइड से रह जाएंगे उनको पहले वहाँ अकोमोडेट किया जाएगा, उसके बाद अगली इन्वेंट्री की बारी आएगी। हाँ, उसकी फ्रेश इन्वेंट्री अवेलेबल ज़रूर है, लेकिन पहली प्रायोरिटी पे जो पुराने मेंबर्स हैं उनको अकोमोडेट किया जाएगा, स्पेशली एग्जीक्यूटिव वेस्ट के मेंबर्स जिनको एग्जीक्यूटिव 1 से मूव किया जाएगा एग्जीक्यूटिव वेस्ट की तरफ। ये तो क्या पहला टॉपिक। अब आते हैं इवेंट के मेन हाईलाइट पे। सबसे पहला जो पॉइंट था कि Phase 2 का master plan लॉन्च किया। अगर Phase 2 का जो master plan है वो ऐसा master plan है जिसको 25 इयर्स के लिए आगे विजन दिया गया है कि हम इसको सिंगापुर से बड़ा शहर बनाएंगे। सिंगापुर याद रहे कि दुनिया का पहला smart city था और सिंगापुर का जो एरिया बनता है वो 1,57,000 एकड़ का रकबा है। यहाँ पे 1,75,000 एकड़ के रकबे पे अराउंड 14 लाख कनाल के आसपास रकबा बनता है। उस एरिए पे यहाँ पे जो है पूरा capital smart city तैयार किया जाएगा। उसमें कौन कौन से ब्लॉक्स होंगे मैं वो एक्सप्लेन किया गया उस इवेंट में। उसके अलावा जो मेन master plan था उसमें पहले Phase 1 जो प्रीवियस master plan था, फिर Phase 2 का master plan और उसके साथ आगे जाके जो Phase 2 के डिफरेंट ब्लॉक्स होंगे उनका master plan लॉन्च किया गया। नंबर 1 आ गया जी Phase 2 का master plan. ये पहला पॉइंट्स है इस इवेंट के 20 पॉइंट्स से जो मैं अभी समराइज करूंगा। पहला पॉइंट था Phase 2 का master plan जो लॉन्च किया गया था, जिसमें एग्जीक्यूटिव वेस्ट है, जिसमें आपका overseas prime 2 है, जिसमें आपका ओवरसीज़ वेस्ट का ब्लॉक आता है। नंबर 2 इसमें कि capital smart city के Phase 1 के रकबे के बारे में बताया गया था कितना रकबा है और capital smart city का Phase 2 का कितना रकबा होगा। Phase 1 का रकबा याद रहे कि यहाँ पे 12,500 एकड़ है जो कि 1 लाख कनाल बनता है। Phase 2 का रकबा यहाँ पे 5,000 एकड़ है जो कि Phase 1 से तकरीबन हाफ एरिया बनता है, हाफ नहीं तकरीबन 1/3 बनता है। जो Phase 2 का रकबा लॉन्च किया गया है वो 5,000 एकड़ है। कनाल्स में बात करें तकरीबन 40,000 कनाल का रकबा बनता है। DHA को smart city की तरफ से पहले 26,000 कनाल ज़मीन दी गई थी। बाद में जो सिटिंग आर्मी चीफ हैं जनरल आसिम मुनीर, इन्होंने capital smart city की साइट विजिट की थी एडजुटेंट जनरल के साथ। लास्ट ईयर जुलाई की बात है ये, तो उन्होंने जाहिद रफ़ीक साहब से जो कि चेयरमैन है HRL group के और capital smart city Lahore smart city के, उनसे रिक्वेस्ट की थी कि अभी हमें यहाँ पे ज़्यादा लैंड चाहिए क्योंकि ये वाला एरिया जो है ये बहुत ही फ्यूचरिस्टिक और अर्बन लिविंग के लिए सबसे ज़्यादा फीजिबल है, क्योंकि इसको रोड एक्सेस आप बैक साइड से देखें M14 की एक्सेस है, सामने वाली साइड से M2 की एक्सेस है, लेफ्ट साइड का एयरपोर्ट आता है, सी पैक कार्गो जोन उसके बिल्कुल साथ है। इसके अलावा रोड नेटवर्क यहाँ पे बड़ा अच्छा कंबाइन होता है, रिंग रोड आ रहा है और एक नया रोड निकाला जा रहा है जो कि M14 यानी सी पैक रूट से लेके back to ring road connect करेगा। उस रोड की विड्थ 1000 फीट होगी। यानी कि ये जनरल आसिम मुनीर की तरफ से ये बात की गई जब इतना बड़ा नेटवर्क यहाँ पे रोड का बन रहा है, इतना बड़ा सिटी बन रहा है, तो हमें यहाँ पे ज़्यादा लैंड प्रोवाइड की जाए। उन्होंने जाहिद रफ़ीक साहब से रिक्वेस्ट की थी। ये रिक्वेस्ट को मद्देनज़र रखते हुए अब डीएचए के पास 12,500 एकड़ का रकबा है जो आगे उन्हें प्रोवाइड किया जा रहा है from capital smart city. Total अगर कनाल में बात करें तकरीबन एक लाख कनाल का रकबा बनता है जो कि capital smart city DHA Gandhara city को प्रोवाइड करेगा। उसके अलावा CSC और डीएचए का दूसरा इंटरचेंज होगा। याद रखें जो अभी capital smart city का इंटरचेंज है, इस इंटरचेंज से ही तमाम सोसाइटी ने मुस्तफ़ीद होना है। वो कोई भी सोसाइटी जो chakri road पर एग्जिस्ट करती है उसने इसी सोसाइटी इसी इंटरचेंज से मुफीद मुस्तफ़ीद होना है। और इसी के साथ आगे जाके डीएचए अपना इंटरचेंज भी बनाएगा जो कि डीएचए का सेपरेट इंटरचेंज होगा एम टू मोटरवे पे, जो कि डीएचए के नाम से डेडिकेटेड होगा। यानी कि जो पहला इंटरचेंज होगा capital smart city का, यहाँ से ओवरसीज़ वेस्ट से एक चार सौ फुट का रोड निकाल के गंधारा सिटी कनेक्ट किया जाएगा। और लेटेस्ट स्टेज पर जाके आज से तीन चार या पाँच साल बाद डीएचए अपना ज़ाती इंटरचेंज बनाएगा। तो टेक्निकली capital smart city और डीएचए के पास दो इंटरचेंजेस होंगे जो कि फिजिकली किसी सोसाइटी के पास पाकिस्तान में पॉसिबल नहीं है। सोसाइटी तो कहना भी एक गलत बात है, एक नए शहर के पास। याद रहे कि जब ये पूरा शहर मुकम्मल हो जाएगा तो इसका एरिया इस्लामाबाद के एरिया से तकरीबन को पाँच गुना ज़्यादा होगा। तो प्रीवियस इस्लामाबाद की हिस्ट्री को देखें और नए इस्लामाबाद को देखें जो बन रहा है capital smart city के नाम से और डीएचए गंधारा सिटी के नाम से, इनमें रकबे का फ़र्क तकरीबन आपका पाँच गुना का फ़र्क होगा। और ये एक प्राइवेट एंटिटी बना रही है, चूँकि एच आर एल एक प्राइवेट एंटिटी है, गवर्नमेंट एंटिटी नहीं है। और साथ में आके जब डीएचए गंधारा सिटी आके कनेक्ट होगा तो डेफिनेटली बहुत ही फ्यूचरिस्टिक सिटी होगा और ये सिंगापुर से बड़ा शहर होगा। टोटल इसका रकबा एक लाख पचहत्तर हज़ार एकड़ होगा। कनाल में अगर बात करें तो चौदह लाख कनाल का रकबा बनता ही है। इसके अलावा अगर बात करें नेक्स्ट पॉइंट इज कि इसमें जो नए सिटी डिज़ाइन किया जा रहा है, नया शहर प्लान किया जा रहा है, इसमें कौन कौन से कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट्स बनाए जाएंगे। जैसे capital smart city के अंदर आप देखते हैं कि आपको लिविंग के लिए सेपरेट डिस्ट्रिक्ट्स मिलते हैं और आपको डिफरेंट काम के लिए डिफरेंट सेपरेट डिस्ट्रिक्ट्स मिलते हैं। फॉर एग्जांपल ओवरसीज़ ईस्ट के अंदर आपको हाई राइज अपार्टमेंट के प्लॉट्स नहीं मिलते, ओवरसीज़ ईस्ट के अंदर आपको जो ऑफिस हैं उनके प्लॉट्स नहीं मिलते, या आपको बड़ी ऐसी चीज़ें नहीं हैं जो सिर्फ आप कह लें कि जो काम के रिलेटेड हों, जो आपके बिजनेस से रिलेटेड हों। ओवरसीज़ ईस्ट के अंदर आपको मोस्टली जो चीज़ें मिलती हैं वो लिविंग के लिहाज से मिलती हैं। overseas central को देख लें, तमाम चीज़ें लिविंग के पॉइंट ऑफ व्यू से डिज़ाइन की गई हैं। overseas prime वन को देख लें, तमाम चीज़ें लिविंग के पॉइंट ऑफ व्यू से डिज़ाइन की गई हैं। उसके अलावा एग्जीक्यूटिव वन को देख लें, तमाम चीज़ें लिविंग के पॉइंट ऑफ व्यू से डिज़ाइन की गई हैं। तो जो इस तरह के डिस्ट्रिक्ट बनाए गए हैं, जो सेलेबल डिस्ट्रिक्ट हैं, जिनको सेल किया जा सकता है, वो डिस्ट्रिक्ट सेपरेट हैं। अगर हम कमर्शियल डिस्ट्रिक्ट की बात करें, आपका फाइनेंशियल स्क्वायर है, आपका गेट प्रेसिडेंट है, आपका सिलिकॉन विलेज है, ये जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं इन्हें प्योरली जो है वो बिजनेस क्लास के लिए एंटरटेन करने के लिए रखा गया है। जैसा कि एग्जांपल के तौर पर रिसेंट डेज में आपने देखा होगा कि कतरी डेलीगेशन ने जब पाकिस्तान के विजिट्स किए, जो कि मलिक साहब ने स्टेज पर उनकी प्रॉपर डेलीगेशन के विजिट्स की और एमओयू सिग्नेचर के जो पिक्चर्स थी वो शेयर भी की थी, मैं ट्राई करूँगा वीडियो में साथ अटैच भी कर दूँ। उस डेलीगेशन ने आके सबसे पहले गेट प्रेसिडेंट के जो प्लॉट्स हैं उनकी डिमांड की कि यहाँ पे हाई राइज टावर्स बनाना चाहते हैं ताकि फ्यूचर में बिजनेस स्ट्रीट को जो नया इस्लामाबाद होगा capital smart city और डीएचए गंधारा सिटी के नाम से, उसकी जो फ्यूचर नीड्स हैं उनको फुलफिल किया जा सके। नेक्स्ट पॉइंट, इसमें जो डिस्ट्रिक्ट्स बनते हैं, नंबर फाइव पॉइंट वो ये है कि कैपिटल फेस्टिवल सिटी होगा, कैपिटल एक्सपो सिटी होगा, कैपिटल ग्लोबल ट्रेड सिटी होगा, कैपिटल इंडस्ट्रियल सिटी होगा, कैपिटल ओएसिस सिटी होगा, कैपिटल टाउन होगा, कैपिटल सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट होगा। ये जो डिस्ट्रिक्ट बताए गए हैं, ये डिस्ट्रिक्ट जो हैं, जो अगले जो एक लाख पचहत्तर हज़ार एकड़ का जो रकबा बनेगा उसमें इनको अकोमोडेट किया जाएगा। इसका capital smart city के फ्यूचर विजन के साथ ताल्लुक है। राइट नाउ उनकी ना कोई लॉन्चिंग की जा रही है, ना इनकी एज सच कोई यहाँ पे साइट पे कंस्ट्रक्शन हो रही है, बट ये अगले 25 साल का विजन है। इस साल, इस 25 साल में जो पिछले 5 साल गुजरे हैं उनमें capital smart city का 12,500 एकड़ पे overseas east, overseas central, overseas prime 1, executive district 1, उसके साथ साथ हार्मनी पार्क ओवरसीज ईस्ट और हार्मनी पार्क overseas central, इसके साथ साथ सिलिकॉन विलेज, गोल्फ कोर्स और बाकी जो अमेनिटीज़ हैं उनको कंप्लीट किया गया है। Phase 2 में आपका overseas west, overseas prime 2 और एग्जीक्यूटिव वेस्ट के ब्लॉक शामिल होंगे जो कि 5,000 एकड़ पर मुश्तमिल होगा। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे कि ये जो capital smart city है ये बिगर देन इस्लामाबाद होगा, यानी कि मैंने आपको पहले बता दिया है कि 5 पॉइंट ऐसे हैं कि 5 गुना ज़्यादा ऐसा बड़ा होगा कि जो आपको 1,75,000 एकड़ का रकबा मिलता है 14 लाख कनाल का। ये इस्लामाबाद की जो अक्सल master plan था 1958 का, उससे तो तकरीबन को दो, 14 गुना बड़ा है, यानी कि वो 1,33,000 कनाल का था, तकरीबन उससे 10 गुना बड़ा है। लेकिन अगर देखें आज के इस्लामाबाद से जो अभी एग्जिस्टिंग इस्लामाबाद पिंडी है, जो जोन मैंने गिनवाए हैं आपको, zone 1, zone 2, zone 3, zone 4, zone 5, इन 5 जोन को कंपैरिजन करें तो उनके हिसाब से तकरीबन 5 गुना बड़ा रकबा होगा आपका capital smart city का जब ये पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट होगा। नेक्स्ट इसके, इसके जो टोटल interchanges होंगे उसमें 5 interchanges होंगे जो पूरा master plan होगा, यानी कि अगर आप 25 साल का विजन देखें तो इसमें 3 interchanges मोटरवे पे हैं, जिसमें आपका पहला इंटरचेंज जो बनता है वो बनता है अभी जो एग्जिस्टिंग इंटरचेंज है मोटरवे पे पॉइंट नंबर 332, 333 के दरमियान में जो बनता है, जो capital smart city interchange के नाम से ऑलरेडी ऑपरेशनल है। सेकंड इंटरचेंज जो इसमें होगा वो होगा डीएचए का इंटरचेंज जो एम टू मोटरवे पे होगा। थर्ड इंटरचेंज जो होगा इसमें वो होगा फतेह जंग का इंटरचेंज। चौथा इंटरचेंज सी पैक रूट का इंटरचेंज होगा, वो सेपरेटली वो एम फोर्टीन पे दो इंटरचेंज बनेंगे, लेकिन हम साइड पे बात करते हैं। फिर चकबेली रोड की तरफ से एक इंटरचेंज आएगा जो 1000 फीट का मैं बता रहा हूँ आपको रोड बनाया जाएगा जो कनेक्ट करेगा एम फोर्टीन सी पैक रोड को रिंग रोड के साथ। ये वाला रोड जब बनाया जाएगा तो यहाँ पे एक सेपरेट इंटरचेंज प्रोवाइड किया जाएगा। फिर एग्जीक्यूटिव के बैलेटेड प्लॉट बट लिटिगेटेड प्लॉट जो हैं उनके हवाले से जो अच्छी खबर है वो ये है, मेरा ख्याल है कि देर आए दुरुस्त आए। मेम्बरान को जो executive block के मेम्बरान है स्पेसिफिकली इस इवेंट के जो कह लें कि लुबे लुबाब था, जो हाईलाइट थे वो executive block के मेम्बरान थे एग्जीक्यूटिव 1 के, कि उनको अभी जब इंटरचेंज के साथ एक रोड निकाला जाएगा 400 फीट रोड का जो डायरेक्ट जाके गंधारा सिटी से कनेक्ट करेगा, उसकी बाउंड्री के साथ गंधारा सिटी की बाउंड्री के साथ executive block वेस्ट रखा गया है, जिसमें एग्जिस्टिंग मेम्बरान जो एग्जीक्यूटिव से without charging a single penny from them उनको वहाँ पे शिफ्ट किया जाएगा और उन्हें डेवलप प्लॉट करने के बाद पोजेशन के साथ शिफ्ट किया जाएगा। और ये काम नवंबर दिसंबर 2024 तक मुकम्मल कर लिया जाएगा, जिसकी एग्जांपल आप साइट जाके विजिट करें तो आपको फिजिकली साइट पे होता हुआ काम नज़र भी आएगा। नेक्स्ट पॉइंट जिसमें आता है कि जो नॉन बैलेटेड प्लॉट हैं executive block के, जिन्होंने प्लॉट्स खरीद रखे हैं बट वो किसी रीज़न की वजह से due to shortage of instalment या ड्यू टू एनी रीज़न या एक्नॉलेजमेंट रिसीट ना लेने की वजह से या किसी भी रीज़न की वजह से वो बैलेटिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर सके, उन मेम्बरान को एग्जीक्यूटिव वेस्ट की बैलेटिंग में शामिल किया जाएगा, उन्हें वहाँ प्लॉट नंबर एलोकेट किए जाएंगे।
बारह हज़ार पाँच सौ एकड़ जो रूडा से एक्वायर किया है कैपिटल लाहौर स्मार्ट सिटी की मैनेजमेंट ने, उसके हवाले से बताया गया है कि जो लाहौर स्मार्ट सिटी का Phase 2 और Phase 3 लॉन्च किया जाएगा आने वाले दिनों में, जो तकरीबन इस साल के एंड तक उसकी जो नई साइट है रिवील कर दी जाएगी, डेवलपमेंट भी स्टार्ट कर दी जाएगी। और सऊदी जर्मन हॉस्पिटल के जो साइट प्रोजेक्ट वहाँ पर स्टार्ट होने वाले हैं, जो कि पचास से साठ अरब रुपये का प्रोजेक्ट बनेगा। आप इमेजिन करें कि लाहौर स्मार्ट सिटी की साइट पे 50 से 60 बिलियन रुपीज़ का प्रोजेक्ट ऑलरेडी एमओयू साइन हो चुका है और वहाँ पे साइट पे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो चुकी है। इतने पचास साठ अरब से दस बारह सोसाइटियाँ बन जाती हैं, जो कि सिर्फ एक प्रोजेक्ट है लाहौर स्मार्ट सिटी की साइट पे आने वाला। आने वाले दिनों में उसकी अनाउंसमेंट भी होगी। ये बारह हज़ार बारह हज़ार पाँच सौ एकड़ जो है वो रूडा से लाहौर स्मार्ट सिटी की मैनेजमेंट ने लैंड परचेज कर रखी है। और जो डिप्टी चेयरमैन है capital smart city Lahore smart city के जहांज़ेब जाहिद साहब, उन्होंने इसको खुद ओवरसी किया सारे प्रोसेस को और इसको खुद ओवरसी कर रहे हैं कि इसकी सारी डेवलपमेंट को खुद ओवरसी करेंगे और सारे प्रोजेक्ट को उसकी कंप्लीशन को खुद ओवरसी करेंगे। नेक्स्ट आप इसमें बात करें तो तकरीबन 2000 विलाज ऐसे हैं जो कि प्रोजेक्ट बनेगा capital smart city में और लाहौर स्मार्ट सिटी में। ये विलाज होंगे, ये एक्सक्लूसिव विलाज होंगे, इन्हें अभी शॉर्ट टर्म में तो लॉन्च नहीं किया जाएगा, लेकिन लेटेस्ट स्टेज पे जो कतरी डेलीगेशन है जो कि जाहिद साहब के साथ पुराना काम करते आ रहे हैं बैक इन 2002, उसके अलावा मिड नाइन्टीज़ में भी काम किया हुआ साथ आपस में। एच आर एल ने जो कतर में प्रोजेक्ट किए थे, डिफरेंट हाइजर हाई राइज प्रोजेक्ट किए थे, तो रॉयल फैमिली के साथ जाहिद साहब के पर्सनल काफ़ी हद तक कनेक्शन हैं। तो उसी रॉयल फैमिली की तरफ से अब जाहिद साहब के प्रोजेक्ट में, यानी कि जाहिद रफ़ीक साहब के प्रोजेक्ट में, एच आर एल के प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट किया जा रहा है दो हज़ार लग्जरी विलास। दो हज़ार लग्जरी विलास जो है वो capital smart city के साइड में बनाए जाएंगे। ज़ाहिर सी बात है हाई एंड होंगे बहुत ज़्यादा और ये फिर जनरल पब्लिक के लिए शायद सेल में आए, लेकिन ये होगा कि जैसे एक foreign company direct foreign direct investment के साथ जब पाकिस्तान में आएगी और स्पेसिफिकली capital smart city में आएगी, जब इनकी कंस्ट्रक्शन होगी, तो इसके हवाले से मैं आपको डिटेल्स में बाद में बता दूंगा। नेक्स्ट है जी कि launching of excellency of Japan delegation. अब capital smart city के अंदर जो सिलिकॉन विलेज है, इसके अंदर जो है एक नई चीज़ लॉन्च की गई है कि जापानीज़ लैंग्वेज की ट्रेनिंग के लिए जो डिफरेंट लोग हैं उनको हायर किया जा रहा है, यानी कि डिफरेंट लोग विदाउट पेइंग एनीथिंग वहाँ पे आकर ट्रेनिंग ले सकते हैं और उस ट्रेनिंग के बाद वो जापान में उनको डायरेक्ट जॉब प्रोवाइड की जाएगी। ये उनकी जापान की एम्बेसी के साथ एच आर एल का और जाहिद रफ़ीक साहब का एक एम ओ you sign हुआ है कि हम आपको ढाई लाख के करीब करीब लेबर प्रोवाइड करेंगे, ऐसे लोग जो जापानीज़ लैंग्वेज फ्लुएंटली बोल सकते हो और उस लैंग्वेज बोलने के बाद वहाँ पे जाके मूव भी कर सकते हो। तो ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है for the people of Pakistan कि डेफिनेटली अगर आपके पास जॉब नहीं है आज की डेट में और आप जापान में मूव करना चाहते हैं तो लैंग्वेज is compulsory. तो इस पॉइंट को मद्देनजर रखते हुए इस पॉइंट को भी हाईलाइट किया गया है कि जो launching of Japanese excellency for Japanese language, उसके लिए जो प्रोजेक्ट है उसको भी सिलिकॉन विलेज में आगे लॉन्च किया जाएगा। आते हैं जी नेक्स्ट जी नॉन बैलेटेड प्लॉट जो होंगे उन्हें टेंथ दिसंबर, जो बाकी दस दिसंबर 2024 को एक ग्रैंड इवेंट होगा साइट पे। उस इवेंट में 2024 के 10 दिसंबर को आपको एक भी ऐसा फ़र्द नहीं मिलेगा जिसके पास capital smart city में नॉन बैलेटेड प्लॉट एग्जिस्ट करता हो। उसने फाइल किसी भी रेट पे ख़रीदी हो, वो किसी भी रेट पे उसने परचेज़ की हो, आपको capital smart city का कोई भी मेंबर नॉन बैलेटेड प्लॉट के साथ नहीं मिलेगा। इसमें ओवरसीज़ वेस्ट में उन मेंबर्स को अकोमोडेट कर दिया जाएगा, जो न्यू प्लॉट परचेज़ करेंगे उनको भी वहीं पे अकोमोडेट कर दिया जाएगा। ओवरसीज़ वेस्ट ब्लॉक जो इंपॉर्टेंट बात है वो टैक्स फ्री होगा और पाँच साल के लिए आपने उस पर कोई टैक्स पे नहीं करना होगा। अभी इसकी जो बुकिंग है, ओल्ड बुकिंग जो स्टार्ट होगी वो वन मंथ के लिए होगी सिर्फ और सिर्फ, यानी कि अभी सेवनटीन ऑफ अगस्त को इसकी बुकिंग जो है वो क्लोज कर दी जाएगी और first come first serve base पे होगा। याद रखिए ओवरसीज़ वेस्ट ब्लॉक के अंदर ज़्यादा प्लॉट्स नहीं है। ओवरसीज़ वेस्ट ब्लॉक के अंदर ओवरसीज़ ईस्ट, overseas central जो पुराने मेंबर्स हैं overseas prime वन के, उनको वहाँ पे अकोमोडेट किया जाएगा। तकरीबन 70% कोटा जो है वो उन मेंबर्स के लिए अकोमोडेट रिजर्व हो जाएगा। रिमेनिंग 30% जो होगा वो ज़ाहिर सी बात है न्यू जो मेंबर्स आएंगे उनको वहाँ प्लॉट मिल जाएगा। तो वो जो लोग होंगे उनको तमाम मेंबर्स को वहाँ पे प्लॉट नंबर एलोकेट हो जाएंगे। ये इस इवेंट का लुबे लुबाब था कि इसमें जो पॉइंट्स हाईलाइट किए गए हैं, मैंने आपको एक ट्राई किया कि फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट्स की वीडियो में आपको तमाम चीज़ें एक्सप्लेन कर दूँ और उन कंसर्न्स को भी एड्रेस कर सकूँ। स्पेसिफिकली जिन मेंबर का कंसर्न है कि आज शायद ओवरसीज़ टू लॉन्च करने, ओवरसीज़ वेस्ट लॉन्च करने का मकसद ये capital smart city जो है बस लॉन्चिंग करता जा रहा है। देखिए capital smart city ना कोई दो चार हज़ार कनाल की सोसाइटी नहीं है। पहली बात आपने देख ली है कि अभी एग्जिस्टिंगली अब इस्लामाबाद का अगर आप गूगल अर्थ सबके पास है, मैं कि ऐसी बात नहीं करने लगा जो गूगल अर्थ पे मतलब जो ऐसे मेंबर हों जो मुझे कल को डिनाई कर सकें। आपके पास अगर गूगल अर्थ है तो गूगल अर्थ पे पिछले सात सालों में इस्लामाबाद पिंडी में जो भी प्रोजेक्ट्स हैं सब एक का एरिया गूगल अर्थ पे मेजर करें। मैं आपको नाम बताता हूँ जिसमें आपके डिफरेंट डिफरेंट प्रोजेक्ट्स आए हैं, आप हर प्रोजेक्ट का एरिया देखें और उनकी टोटल लैंड देखें कितनी डेवलप की है। अब capital smart city independently Google Earth पर देखें तकरीबन एटी थाउजेंड कनाल उनका डिलीवर्ड रकबा है। एटी थाउजेंड कनाल का मतलब होता है अराउंड दस हज़ार एकड़। याद रहे कि फेज़ वन में बारह हज़ार पाँच सौ एकड़ है, जिनमें से आपका दस हज़ार एकड़ डिलीवर हो चुका है। तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। जो जो प्रॉमिस किया उसे फुलफिल किया। पहला प्रॉमिस ये किया गया था capital smart city का रोड जो होगा वो चार सौ फुट का होगा, आपके सामने फिजिकली ट्वेंटी लेन का रोड मौजूद है। दूसरा प्रॉमिस ये किया गया था capital smart city अपना डेडिकेटेड इंटरचेंज होगा एम टू पे। यकीन माने इस बात को कोई बंदा तस्लीम करने के लिए राजी नहीं था कि capital smart city interchange ले पाएगा मोटरवे पे, क्योंकि पास्ट में आपके पास दो एग्जांपल्स हैं, एक है गुलबर्ग ग्रीन्स, दूसरी है D H A to. Gulberg Greens की लॉन्चिंग थी दो हज़ार चार की, दो हज़ार बीस में इंटरचेंज मिला सोलह साल बाद। डी एच ए की लॉन्चिंग थी उन्नीस सौ निन्यानवे की, दो हज़ार तेईस में इंटरचेंज मिला चौबीस साल बाद। ये है लोकल रोड पे, इस्लामाबाद के अंदर के रोड के, यानी इस जगह पे इंटरचेंज लेने के लिए उनको कितने साल लग गए? एक को लग गए तकरीबन सोलह साल, दूसरे को तकरीबन चौबीस साल। Capital smart city ने पाकिस्तान की सबसे फ्लैगशिप रोड, जिस रोड पे तकरीबन दिन की चार लाख गाड़ी का कम्यूट है, उस रोड पे इंटरचेंज ले लिया, that too in the span of five years. ये बात किसी अजूबे से कम नहीं है। जो लोग ज़ाहिर सी बात इसको मार्केटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से कंसिडर करते हैं कि Rizwan Cheema आके यहाँ वीडियो में बैठ के सिर्फ मार्केटिंग करता है capital smart city की, ये रियलिटी है। यानी कि ये चीज़ें हमें खुद यकीन नहीं आता यार कैसे हो गई चीज़। एग्जिस्टिंग मतलब पाकिस्तान के हालात को देखते हुए, पाकिस्तान का सारा इकोसिस्टम देखते हुए, पाकिस्तान में सारा जितना आपकी अशराफिया बैठी हुई है, जितना ओवरऑल टॉप से लेके बॉटम तक हायरार्की सिस्टम बैठा हुआ है, उस हायरार्की सिस्टम में capital smart city ने कैसे कर लिया। लेकिन फिजिकल एग्जांपल आपके सामने है कि capital smart city की साइड पे आप जाएं, आप मोटरवे पे इंटरचेंज लेके जा सकते हैं। मैं पास कई प्रोजेक्ट के रेफरेंस दे सकता हूँ, जैसे एटीन इस्लामाबाद है, कह रहा है इंटरचेंज ले लें कश्मीर हाईवे पे, आज तक नहीं बना। बी सेवनटीन लगा हुआ है पिछले बीस साल से, तेईस तेईस चौबीस साल से लगा हुआ है, क्या मोटरवे पे इंटरचेंज ले लेंगे। फैसल हिल्स है, बी सेवनटीन है, so far and so on. If I count the name, number बहुत ज़्यादा हो जाएंगे, बट किसी प्रोजेक्ट के पास आज तक having the resources, having the money, having everything in Pakistan, ये चीज़ नहीं हो सकी कि मोटरवे पे इंटरचेंज ले सके। कैपिटल स्मार्ट ने इंटरचेंज लेके दिखाया है, ना सिर्फ लेके दिखाया है, उसको ओपन करके दिखाया है। अभी तो प्रॉपर इंटरचेंज बनना है, जब वो बनेगा ना तो फिर तो ये 23 interchanges हैं पूरे मोटरवे पे ऊपर, एम टू मोटरवे पे। और capital smart city का सबसे फ्लैगशिप होगा, आप उसका डिज़ाइन सिर्फ देखें ना कि जिस तरह का डिज़ाइन उसका बन रहा है। और जो भी साइट पे अगर आपने विजिट किया और रिसेंटली ट्वेंटी फोर्थ को, तो मोटरवे पे कुछ एक्टिविटी भी शुरू हो गई है, यानी मोटरवे के दरमियान कुछ जो साइड लाइन पे कुछ बोर्ड्स वगैरह लगने हैं कि हाँ यहाँ से इंटरचेंज निकलेगा, तो वो अभी आपको एक्सेस मिलती है प्रॉपर। लेकिन जो असल इंटरचेंज है, जो बीस लेन का ऊपर से पुल बनेगा और जो प्रॉपर अंडरपासेस बनेंगे, वो आपकी सोच से ज़्यादा खूबसूरत इंटरचेंज होगा। ये capital smart city ने प्राइवेट तौर पे अपना इंटरचेंज लेके दिखाया है। इसमें कितने अरब रुपए लगाए हैं अंडर द टेबल, वो एक सेपरेट टॉपिक है, उसमें हम नहीं जाते। इसके अलावा जो बात करते हैं मेंबर्स के जी, वहाँ पे जो कमिटमेंट्स में बात करें, कहा गया था कि यहाँ पे आपको दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी जो गोल्फ की है, वो कंपनी आके पाकिस्तान में आपको गोल्फ कोर्स बना के देगी, और उस कंपनी का नाम था पीटर हैराडाइन, हैराडाइन गोल्फ। हैराडाइन गोल्फ का साइट पे नाइन होल्स जो हैं वो दिसंबर थर्टी फर्स्ट से पहले ऑपरेशनल होंगे, जिसकी एग्जांपल आप विजिट करें साइट पे। रिसेंटली मेरे क्लाइंट हैं, वो सऊदीया से आए हुए थे, कबीर साहब, तो उनके साथ मैं साइट विजिट कर रहा था, तो he was अस्टॉनिश कि ये किस तरह कर लिया इन्होंने। यानी कि पाँच साल के अंदर अंदर जिस तरह वहाँ पे आप देखेंगे कि आपकी गोल्फ कोर्स जिस तरह फेयरवेज देखें ना, जहाँ पे आप गोल्फ खेलते हैं, आप इमेजिन नहीं कर सकते कि इतने प्यारे फेयरवेज बनाए जा रहे हैं, इतना प्यारा गोल्फ कोर्स बनाया जा रहा है कि जो अपनी तर्ज का शायद एशिया का सबसे प्यारा गोल्फ कोर्स हो, पाकिस्तान का नहीं एशिया का, क्योंकि रकबे के लिहाज से छियासठ सौ कनाल का गोल्फ कोर्स बनाना आसान चीज़ नहीं होती। नेक्स्ट प्रॉमिस ये किया गया था साइट पे आपको सिलिकॉन विलेज लाया जाएगा, ऑलरेडी बन चुका है। उसके अलावा प्रॉमिस किया गया था साइट पे फॉरन हॉस्पिटल्स होंगे। इस वक्त सीरम नाम से सीरम हॉस्पिटल जो कि जर्मन हॉस्पिटल है, साइट पे ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है। तो मैं अगर लिस्ट में जाना शुरू करूं तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, शायद एक घंटे की वीडियो हो जाए, बट पॉइंट इज़ कि अगर आप देखें कि जो आपसे कमिटमेंट की गई थी फुलफिल किया गया, keeping in mind the current economic condition in Pakistan, current economic turmoil के दुनिया के बड़े बड़े मैगजीन कह रहे हैं कि पाकिस्तान की इकोनॉमिक जो हालत है अगले तीन चार साल तक सेट नहीं होने वाली, उसके बावजूद भी capital smart city ने आपको यहाँ पे डिलीवर करके दिखाया है। और ये मेरी बात ऑन रिकॉर्ड है, ज़ाहिर सी बात है यूट्यूब वीडियो ऑन रिकॉर्ड रहती है, मेंबर सेव करके अपने पास डाउनलोड में भी रख सकते हैं कि आज से पाँच साल बाद जब capital smart city का phase one, phase two, interchange, D H A Gandhara city, ये सब कुछ मुकम्मल हो चुका होगा, तो आज जो प्राइसेस मिल रही हैं शायद इससे दस से बारह गुना प्राइसेस में भी आपको capital smart city का प्लॉट ना मिले, जिसकी एग्जांपल मैं आपको रिसेंटली कोट कर सकता हूँ। दो एग्जांपल है मेरे पास, एक है डी एच ए की एग्जांपल, डी एच ए टू की, दूसरी है गुलबर्ग ग्रीन्स की, कि जो प्लॉट गुलबर्ग के अंदर सवा करोड़ का बेचा गया था, आज वो प्लॉट ग्यारह करोड़ रुपये का है। और इंटरचेंज बनने से पहले जो वही है डेढ़ दो करोड़ पर रोल रहा था, कोई लेता नहीं था, वही प्लॉट आपको ग्यारह करोड़ में मार्केट से नहीं मिलता। छोटा सा इंटरचेंज है गुलबर्ग का, कोई बहुत मैसिव इंटरचेंज नहीं है, बट पब्लिक कम्यूट ओपन हुआ तो उसकी एग्जांपल आपके सामने आ गई। डीएचए की एग्जांपल ले लें, कहाँ प्लॉट पंद्रह लाख रुपए का था, कहीं कहाँ वही प्लॉट पाँच करोड़ का हो गया। किसी दौर में पंद्रह लाख का भी होता था, ग्यारह लाख का भी होता था, वही प्लॉट आपका पाँच करोड़ का आज मार्केट में है, छः करोड़ का भी है। वो कैसे कि इंटरचेंज मिलने के बाद प्राइसेस में कितने गुना जंप आए हैं। तो capital smart city को लोकल रोड पर इंटरचेंज नहीं लेके आ रहा, capital smart city एम टू मोटरवे पे इंटरचेंज लेके आया। आपसे बात की गई थी capital smart city interchange लेके आया, लेके आया, डीएचए को लेके आएगा, लेके आया, और डीएचए के बोर्ड्स आपको मोटरवे पे विजिबली नजर आते हैं। तो ये है capital smart city की हकीकत और capital smart city ने अपने विजन को प्रॉपर करके दिखाया। जहाँ तक बात है capital smart city के नेक्स्ट 25 ईयर्स के विजन की, तो अभी बहुत सारी बातें हैं जो करने वाली हैं। मैं अगली किसी वीडियो में दिखाऊंगा कि capital smart city ने वो रिपोर्ट जो 2022 में बना के सुरबाना जुरोंग के साथ डिज़ाइन करके, जो कि बिलियंस ऑफ रुपीज़ लगा के सुरबाना जुरोंग को अपना हायर किया था कंसल्टेंट, उनकी जो रिपोर्ट है वो वीडियो बनाऊंगा तब तो आपके तब होश उड़ जाएंगे कितना बड़ा इसके शहर जो है यहाँ पे प्लान किया जा रहा है और किस तरह लोग इस शहर के अपने नाम के साथ जोड़ना चाहते हैं और अपना बेनिफिट ऐड करना चाहते हैं। तो मेरा ख्याल काफ़ी लंबी वीडियो हो गई है, मेंबर्स के लिए इतने काफ़ी है। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह मैं मुख्तलिफ टॉपिक जो है डिस्कस करूँगा। So viewers, this was it from today. अगर आप capital smart city या लाहौर स्मार्ट सिटी में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए हो, दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।